हालो एवरिवन आज हम पढ़ेंगे हमारे आसपास पाई जाने वाली तीन आयामी आकृतियों के बारे में मैंने मेज पर ऐसी कई आकृतियां रखी हैं चलिए हम अपनी पसदीदा आईस क्रीम से शुरू करते हैं इसकी आकृति क्या है इसे हम शंकू यानि की कोण कहते हैं यह र्यूबिक्स क्यूब है एक घन यह कागस का एक डबा है जिसे ओरिगामी की मदद से बनाया गया है यहां हम एक गेन देख रहे हैं कागस की गठरी औ पर हमारे पास टेलकम पाउडर है एक केन और बच्चों का गहनों का डबा और ऐसी ही कई और चीज़ें हम इन सब आकृतियों से घिरे वे हैं और इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा जानते भी हैं जैसे की यह एक घन यानि क्यूब है यह केन एक बेलन है जिसे अंग्र वालियूम डिकालेंगे इसके पहले यह समझते हैं कि इनका क्षेदर फल और वालियूम डिकालना जरूरी क्यों है माल लीजिए आप टेलकम पाउडर खरीद दे जा रहे हैं यहां पर एक बोतल उची है और दूसरी की चोड़ाई ज्यादा है किस बोतल में ज्यादा पाउ तो हम शंकू, घनाब यानी के वॉइड, घन, बेरन यानी सिलिंडर, आदिके ख्षेदर फल और आयतन को निकालेंगे चरिये से शिंखला को शुरू किया जाए धन्यवाद